नमस्कार, Chuglibaz में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बॉलीवुड में एक कहावत बहुत आम है कि यहाँ हर शुक्रवार लोगों की तकदीर बदलती है। हम सभी जानते हैं कि बॉलीवुड में आमतौर पर फिल्में शुक्रवार को रिलीज होती हैं और अगर फिल्म हिट हो जाए तो फिल्म से जुड़े सभी लोग आसमान पर बिठा दिए जाते हैं। वहीं अगर फिल्म न चल पाए तो फिल्म से जुड़े लोगों को आसमान से ज़मीन पर भी आना पड़ सकता है। ऐसे कई फिल्म मेकर्स रहे हैं जिन्होंने अपनी पूरी पूंजी लगाकर फिल्में बनाई। कई बार फिल्मों ने पैसा कमा लिया तो बहुत बार ऐसा भी हुआ कि फिल्म बुरी तरह पिट गई। आज के दौर में तो फिर भी फिल्म बनाने का स्टाइल कॉरपोरेट हो गया है, लेकिन एक दौर था जब फिल्म बनाने का स्टाइल बहुत पर्सनल हुआ करता था। ऐसा ही एक दौर था जब फिल्म ऐसा भी होता है रिलीज हुई। इस फिल्म को आज बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जब फिल्म बन रही थी तो इसके निर्माता के लिए ये बहुत बड़ी फिल्म थी। इस फिल्म के बनने से पहले इसके प्रोड्यूसर कामरान खान ठीक-ठाक पैसे वाले हुआ करते थे। हालांकि इस फिल्म के लिए कामरान ने अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया था। 1971 में रिलीज हुई इस फिल्म में देव मुखर्जी और नंदिता बोस ने मुख्य भूमिका निभाई थी। कामरान को उम्मीद थी कि फिल्म जब सिनेमा पर्दे पर लगेगी तो जनता इसे पसंद करेगी। रिलीज होने पर फिल्म आलोचकों को तो पसंद आई, लेकिन दर्शकों ने फिल्म को सिरे से नकार दिया। फिल्म बुरी तरह पिट गई। कामरान खान के लिए ये व्यापारिक घाटा ही नहीं बल्कि व्यक्तिगत घाटा भी था। जब फिल्म को उन्होंने सब कुछ दांव पर लगाकर बनाया था और फिल्म पिट गई और कामरान अपनी बाजी हार गए। कामरान की बेटी Farah Khan ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया कि जब वो पाँच साल की थीं तब ये फिल्म रिलीज हुई और वो अमीर से गरीब हो गए। वो बताती हैं कि जब वो 19 साल की थीं तो उनके पिता कामरान का निधन हो गया। वो कहती हैं कि लोगों को लगता है कि हमारे पास बहुत सुविधाएं नहीं होंगी, लेकिन ऐसा होता तो जब अब्बा की मौत हुई तो उनके अंतिम संस्कार के लिए हमें लोगों से पैसे नहीं मांगने पड़ते। वो कहती हैं कि छह साल तक उनका परिवार एक स्टोर रूम में रहा। वो कहती हैं कि उनके घर में फ्रिज, टीवी जैसी चीजें भी नहीं थी। उनका बचपन और नौजवानी अभाव में बीते। एक फिल्म के फ्लॉप होने की वजह से पूरे परिवार को हर मोर्चे पर संघर्ष करना पड़ा। Farah Khan, जो कि आज नामी कोरियोग्राफर और निर्देशक हैं, और उनके भाई छोटे भाई साजिद भी फिल्म का निर्देशन करते हैं। Farah Khan की जिंदगी काफी कठिनाइयों से भरी रही। उन्होंने जिंदगी में क्या संघर्ष किया और किस तरह आगे बढ़ी, ये कहानी भी हम जरूर आप तक लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।